तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि 1000 sqft का अगर आपके पास मकान है 1000 sqft में, तो उसमें कॉस्ट कितना लगेगा बनवाने में, सारा डिटेल के साथ बात करेंगे कॉस्ट कैलकुलेशन की, जिसमें आपका सारा एग्रीगेट होगा, मटेरियल्स होगा। तो अगर हाउस कंस्ट्रक्शन की बात करें हम लोग कि हाउस जो कंस्ट्रक्ट किया जाता है, house construction cost, construction cost जो मेनली डिपेंड करता है दोस्तों दो फैक्टर पे। पहला तो material cost plus labour cost, दो फैक्टर जो हैं जो डिपेंड करते हैं हाउस कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट पर। तो हम बारी-बारी से सीखेंगे मटेरियल कितने रुपए का लगेगा और कितना लगेगा, साथ-साथ लेबर कितना और कितने रुपए का लगेगा। तो दो फैक्टर पर डिपेंड करता है हाउस कंस्ट्रक्शन। तो पहले हम बात करते हैं, हम लोग फाइंड आउट करेंगे मटेरियल्स को। तो दोस्तों सबसे पहले मटेरियल हम, आ, डिफाइन करेंगे कितना मटेरियल लगेगा। तो पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट है अगर मटेरियल की बात करें तो सीमेंट हम कैलकुलेट करेंगे कि नंबर ऑफ सीमेंट कितने बैग लगने वाले हैं। तो अगर हम बात करें 1000 sqft में लगभग 425 बैग आपके अप्रॉक्स में, दोस्तों ये एग्जैक्ट कोई डेटा नहीं है, और 425 बैग अप्रॉक्स में लगते हैं। अगर हम एक बैग की कीमत लगभग वन बैग की कीमत जो मार्केट में इस समय चल रही है, वन बैग कॉस्ट लगभग चार सौ रुपये अप्रॉक्स में चल रहा है। ये घटती बढ़ती रहती है दोस्तों कीमत ये समय पे। तो अगर चार सौ रुपये एक बैग का है और तो आपको टोटल जो कॉस्ट फाइंड आउट करनी है चार सौ पच्चीस इंटू चार सौ रुपये, तो लगभग ये आपका जो अगर मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो एक लाख सत्तर हज़ार के अप्रॉक्स आपका ये कॉस्ट बैठेगा केवल सीमेंट का इतना। वहीं अगर हम सेकेंड फैक्टर लेकर चलें तो आप नंबर ऑफ स्टील कितनी लगेगी दोस्तों, स्टील कितने, अ, क्विंटल या टन खर्च होगी, तो लगभग आपका जो स्टील खर्च होती है 25 से 30 क्विंटल दोस्तों, 25 से लेकर 30 क्विंटल के अप्रॉक्स में स्टील खर्च होती है। और आग-, अगर आज हम बात करें, हम अप्रॉक्सीमेटली 30 क्विंटल लेकर चल रहे हैं और लगभग अगर आप लोकल ब्रांड लगाते हैं तो लगभग आपका छः हज़ार रुपये, जो बहुत सारी मार्केट में आती हैं, छः हज़ार रुपये प्रति क्विंटल मिलता है, तो आपका लगभग एक लाख अस्सी हज़ार रुपये का स्टील लगेगा दोस्तों। एक लाख अस्सी हज़ार के डिपेंड ये करता है। अगर आप कोई महंगी जैसे कि टाटा की स्टील हो गई वगैरह तो वो लगभग आठ हज़ार रुपये के आसपास पड़ती है, तो वो अपने हिसाब से आप यहाँ फिगर आउट कर लें कितना कॉस्ट आएगा। वहीं बात करें हम लोग तीसरे फैक्टर की जो है बालू या सैंड कि एक हज़ार sqft आपका जो मकान है उसको बनाने में बालू आपका इतना खर्च होगा, तो लगभग यहाँ आपका बारह सौ sqft से दोस्तों, बारह सौ, सॉरी, बारह सौ sqft, ठीक है दोस्तों, से लेकर तेरह सौ sqft अप्रॉक्स में आपका बालू खर्च होती है। अगर हम कॉस्ट इसकी फाइंड आउट करें, हम यहाँ पर 1300 स्क्वायर फीट लेकर चल रहे हैं तो लगभग चालीस रुपये स्क्वायर फीट आता है। तो ये डिपेंड करता है दोस्तों कहाँ पर आप रहते हैं। हो सकता है आप दिल्ली साइड रहते हो तो वहाँ पर महंगा बालू मिलता है, आपके अदर स्टेट पर रहते हैं। मैं दोस्तों कानपुर का रेट बता रहा हूँ जो हाल ही में अभी चल रहा है, लगभग चालीस रुपये के अप्रॉक्स चल रहा है। तो आपका लगभग ये बावन हज़ार रुपये का बालू या सीमेंट लगेगा। ये रेट घटते बढ़ते रहते हैं दोस्तों, समय डिपेंड करता है आप कब घर कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं। इसके बाद ये आपका बालू जो दोस्तों चौथा इंग्रेडिएंट है वो गिट्टी। गिट्टी भी बहुत आवश्यक होती है आपको घर बनाने में। तो ये अप्रॉक्स कितनी लगती है, इसको पत्थर भी कहीं पर बोलते हैं। तो दोस्तों 600 स्क्वायर फीट से लेकर के स्क्वायर फीट से लेकर के से 700 स्क्वायर फीट के अप्रॉक्स में आपका बालू लगने वाली होती है। और अगर इसका मोटा मिट्टी हम 700 स्क्वायर फीट बालू ले लें तो अभी जो कानपुर में रेट चल रहा है लगभग पचास रुपये स्क्वायर फीट चल रहा है, तो लगभग पैंतीस हज़ार रुपये का अप्रॉक्स आपका बालू खर्च होने वाला है। दोस्तों मैं फिर बार बार कह रहा हूँ कि समय के हिसाब से चीज़ें चेंज होती रहती हैं, मटेरियल कॉस्ट बदल सकते हैं। जो मैं आज का रेट बता रहा हूँ ये लगभग, और इस जगह के हिसाब से भी दोस्तों मटेरियल कॉस्ट बदलते रहते हैं। बात करते हैं पांचवा जो एग्रीगेट है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ईंट या ब्रिक्स। दोस्तों नंबर ऑफ ब्रिक्स कितने लगते हैं, बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है। तो लगभग तेरह से लेकर के आपको चौदह हजार हजार ब्रिक्स लगेंगे एक हज़ार स्क्वायर फीट बनाने में। और इस पर भी तो ईंट लगभग दोस्तों तेरह से चौदह हज़ार लगेंगे, जिसमें आपकी जो आसपास की दीवारें होंगी नौ इंच की, बाद बाकी आपको चार इंच की रखनी पड़ेंगी दोस्तों। ये भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो हम चौदह हज़ार अगर ईंट मान कर चलें तो अभी जो कानपुर में अप्रॉक्स बासठ सौ रुपये का एक हज़ार ईंट दोस्तों मिल रहा है। ये अगर आप दिल्ली में रहते हैं या कहीं और रहते हैं तो ये रेट बदल सकते हैं। तो इस प्रकार ईंट का रेट लगभग छियासी हज़ार आठ सौ रुपये के आपके ईंट लग जाएंगे। ये पांच चीज़ें दोस्तों जो हो गई। अब हम बात करते हैं जो एक्सटर्नल चीज़ें लगती हैं उसकी। तो दोस्तों पांच चीज़ें हमने फाइंड आउट कर ली। अब हम करते हैं छठवीं चीज़ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है घर कंस्ट्रक्शन करने में, और इसकी जो कॉस्ट है वो भी हम आपको बताएंगे। अब ये भी डिपेंड करता है दोस्तों हर जगह कहाँ पर आप रह रहे हैं, किस प्रकार का आपके यहाँ लेबर वगैरह कॉस्ट है। तो हम बात करते हैं इसके सबसे पहले डोर और विंडो, क्योंकि डोर और विंडो ये भी डिपेंड करेगा दोस्तों नंबर ऑफ क्वालिटी पे और number of doors and window की, कि कितने डोर्स एंड विंडो आपके घर में लग रहे हैं। तो लगभग अगर डोर्स एंड विंडो की बात करें तो एक लाख रुपए के अप्रॉक्स में आपके डोर्स और विंडो खर्च हो जाते हैं, एक लाख रुपए के अप्रॉक्स में। तो ये भी आपको कैलकुलेट करना है कॉस्ट में। इसके बाद सातवां चीज़ जो है आपका इलेक्ट्रिसिटी, जब आप इलेक्ट्रिसिटी का काम कराते हैं तो इसमें लगभग आपके साठ से सत्तर हज़ार रुपये, साठ से सत्तर हज़ार रुपये लगते हैं। ये भी दोस्तों डिपेंड करता है कि आप कौन से क्वालिटी का मटेरियल्स, कौन सी क्वालिटी की वायर वगैरह लगा रहे हैं, ये भी डिपेंड करता है। इसके बात करें, अगर हम बात करें दोस्तों आपकी प्लम्बरिंग की वर्क की, आठवां जो है प्लम्बरिंग का जो वर्क होता है ये भी दोस्तों इसमें घर के कॉस्ट में इंक्लूड होता है। तो प्लम्बरिंग का वर्क आपका लगभग पचास से लेकर दोस्तों साठ हज़ार रुपये के अप्रॉक्स लगता है। सारी चीज़ें दोस्तों डिपेंड करती हैं कि आप किस क्वालिटी का लगा रहे हैं। हम एक मोटा मोटा आपको आइडिया यहाँ पर देने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों कि कितना और का कॉस्ट बैठेगा। अगर हम नौवें फैक्टर की बात करें तो ये आपका दोस्तों टाइल्स हो जाता है। अब टाइल्स आप पूरे घर में लगवाते हैं या केवल किचन में लगवाते हैं तो ये भी अगर एक अप्रॉक्स माने तो लगभग साठ से सत्तर हज़ार रुपये आपका टाइल्स में खर्च होता है। तो मैं सत्तर हज़ार अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर दोस्तों लेकर चल रहा हूँ। तो ये टाइल्स का खर्च हो जाता है। अब आपका डोर्स हो गए, विंडो हो गई, ब्रिक्स हो गए। अब बात करते हैं पेंट की दोस्तों, जो दसवां मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो पेंट का है। ये भी लगभग आपको दोस्तों सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये, सत्तर से अस्सी हज़ार दोस्तों इसमें लग जाता है। तो मैं अस्सी हज़ार यहाँ पर कैलकुलेट करके चल रहा हूँ जो ये पेंट और इसमें खर्च होता है। तो टोटल आपका जो इसके अतिरिक्त भी बहुत सारी चीज़ें लगती हैं मकान बनवाते समय, बट जो मोटा मोटी फिगर था वो मैंने कैलकुलेट कर लिया, जिसमें कि आप देख सकते हैं पहले पेज पर जो मैंने कैलकुलेट किया था आपको सीमेंट, स्टील, बालू, गिट्टी, ईंट और इसके बाद door, window, electricity, plumbing, tiles और पेंट। अभी इसमें लेबर कॉस्ट दोस्तों इंक्लूड नहीं है, हम लेबर कॉस्ट को भी यहाँ पर इंक्लूड करेंगे। तो अगर ये भी डिपेंड कर, करता है दोस्तों लेबर कॉस्ट कि आप कहाँ पर रहते हैं, उस हिसाब से लेबर कॉस्ट भी कम या ज़्यादा हो सकती है। यहाँ दोस्तों मैं कानपुर की मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर लगभग अगर हम लेबर कॉस्ट को यहाँ पर इंक्लूड करें तो लेबर कॉस्ट की अगर हम बात करें कि लेबर कॉस्ट आपका कितना लगेगा, तो कानपुर में दोस्तों अप्रॉक्स में डेढ़ सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये स्क्वायर फीट से अप्रॉक्स लेकर एक सौ अस्सी रुपये स्क्वायर फीट आपका कॉस्ट पड़ता है। तो मोटा मोटी में लगभग दोस्तों दो लाख रुपए, दो लाख रुपए आपका लेबर कॉस्ट यहाँ पर ऐड करूँगा, जिससे आप जब भी आप मकान बनवाएं तो आपको कोई दिक्कत ना हो। तो दो लाख रुपए में लेबर कॉस्ट अप्रॉक्स, कानपुर की मैं बात कर रहा हूँ तो हो सकता है दिल्ली वगैरह एनसीआर में लेबर कॉस्ट और महंगी पड़े। तो ये फिगर आउट हमने किया। तो अब हम कैलकुलेट करेंगे, टोटल कैलकुलेशन के लिए हम कैलकुलेटर उठाना चाहेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, मोबाइल फ़ोन मैंने अपना ले लिया है, अभी हम सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो पहले हम पहले पेज को ऐड कर लेते हैं कितना हमने खर्च किया था।
तो सबसे पहले जो सीमेंट में हमारा पैसा लगा था वो एक लाख सत्तर हज़ार दोस्तों लगा था, इसका प्लस मैंने किया। इसके बाद आपका जो बालू में लगा था वो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये अप्रॉक्स आपको लगा था दोस्तों। और इसके बाद आपका जो थर्ड था, नहीं बालू था, फिर इसके बाद सेकेंड दोस्तों था आपका। तो ये देखिए दोस्तों मैंने मोबाइल ले लिया है, मैं पेज यहाँ पर मेरे पास दोनों पेज हैं। तो पहले जो सबसे पहले हमने इंक्लूड किया था आपका सीमेंट, तो एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आपका सीमेंट में खर्च हुआ था। स्टील में लगभग आपका जो कॉस्ट आया था एक लाख अस्सी हज़ार के अप्रॉक्स आपका स्टील आया था। प्लस इसके बाद आपकी बालू जो आई थी बावन हज़ार रुपये की अप्रॉक्स आई थी। और इसके बाद गिट्टी जो थी आपकी थर्टी फाइव थाउजेंड की थी, पैंतीस हज़ार की। और इसके बाद जो ईंट आए थे आपको छियासी हज़ार आठ सौ रुपये के आपकी ईंट ब्रिक्स जो आपके लगे थे। अब सेकेंड पेज को हम ऐड करते हैं तो लगभग आपका जो डोर और विंडो था वो एक लाख रुपए का अप्रॉक्स में आपको मैंने ऐड किया था। इलेक्ट्रिसिटी वर्क का आपका सत्तर हज़ार रुपये को ऐड किया था और प्लम्बरिंग को साठ हज़ार दोस्तों ऐड किया था। हम सब भी कैलकुलेट कर रहे हैं। और टाइल्स को सत्तर हज़ार हमने दोस्तों इंक्लूड किया था। प्लस पेंट को हमने अस्सी हज़ार रुपये इंक्लूड किया था दोस्तों। और पेंट के बाद जो मैंने ऐड किया था लेबर कॉस्ट जो कि दो लाख रुपए आपको दोस्तों मैंने ऐड किया था। तो टोटल ये आया है ग्यारह लाख तीन हज़ार आठ सौ रुपये जो टोटल बना हुआ है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों टोटल कॉस्ट एक हज़ार, total cost for one thousand square feet house जो हमारा टोटल कॉस्ट निकल कर आया है, आ, तो वो लगभग दोस्तों मैं अलग-अलग आपको लिखना चाहूँगा कि लेबर कॉस्ट को मैं अभी हटाता हूँ। अभी केवल मटेरियल जो लगेगा नौ लाख तीन हज़ार आठ सौ रुपये का आपका लगने वाला है। ये आपका मटेरियल जो मैंने अलग दो चरण में बताया था, मटेरियल आपका लगेगा। और लेबर, लेबर को लगभग दोस्तों दो लाख को आपको ऐड करना होगा, दो लाख रुपए और, तो दो लाख रुपए लेबर। तो अगर हम दोनों को ऐड करें तो जो फाइनल आपका अमाउंट बैठ रहा है, मैं पेज को आपको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ तो जिसमें आपको और चीज़ें क्लियर हो जाएं। तो जो फाइनल अमाउंट आपका बैठ रहा है जाके, मैं दो लाख इसमें ऐड कर देता हूँ कैलकुलेशन में, तो ग्यारह लाख तीन हज़ार आठ सौ रुपये दोस्तों आपका बैठ रहा है। ये एक हज़ार स्क्वायर फीट घर बनाने में दोस्तों जो कॉस्ट निकल कर आई है ग्यारह लाख तीन हज़ार आठ सौ, अप्रॉक्सीमेट ग्यारह लाख का दोस्तों खर्च आता है, जो मैंने सारी चीज़ें इंक्लूड की। ये भी फिर डिफरेंट डिफरेंट दोस्तों डिपेंड करता है एरिया पे, कहाँ पर आप रह रहे हैं वहाँ पर कॉस्ट क्या है, और आपका समय पर भी डिपेंड करता है। आज दोस्तों जो डेट है, मैं डेट डालना भूल गया, डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो आज छब्बीस जीरो एक दो हज़ार चौबीस, मैं 2024 जनवरी माह का दोस्तों कैलकुलेशन किया है मैंने यहाँ पर। तो इस पर भी बहुत चीज़ें डिपेंड करती हैं कि कितना किस समय, क्योंकि महंगाई दिन पर दिन बढ़ रही है, तो ये भी आप बहुत ही फैक्टर इसमें इंक्लूड करके रखें।